मैं मेघा जायसवाल, मुझे आपने देखा होगा YouTube channel guruji uttarakhandi, vedshree teaching classes और अचीवर्स अध्यापक पर। मुझे सोलह प्लस इयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस है।
नमस्ते, मेरा नाम है दीपक पंत और मैं एक थर्ड जनरेशन टीचर हूँ।
मेरा नाम अरुण कुमार गुप्ता है और मैंने इंजीनियरिंग की हुई है, लेकिन मैं दस साल से मैथ्स पढ़ा रहा हूँ।
Hi, I am Annapurna Mehta. मैं टीचिंग में दो हज़ार पंद्रह से जुड़ी हुई हूँ।
My self Dheeraj Kumar भी, मैं एक ऑफलाइन ट्यूशन टीचर हूँ।
Why teaching as a career?
Teaching कभी भी मेरे लिए फर्स्ट चॉइस नहीं थी। मैं हमेशा ट्वेल्थ के बाद कुछ और करना चाहती थी, डिफेंस सर्विसेज में या फिर नॉन कन्वेंशनल किसी ऐसे करियर को सिलेक्ट करना चाहती थी, लेकिन सर्कमस्टांसेस ऐसे बने कि मेरे पास टीचिंग ही एक ऑप्शन आया बार बार। और हाँ, जब मैंने टीचिंग शुरू करी और बीएड वगैरह किया तो मेरा इसमें इंटरेस्ट बढ़ गया। Today I enjoy teaching the most.
Teaching में कैरियर की बात करें तो मुझे तो ये लगता है कि मैंने टीचिंग को नहीं, टीचिंग ने मुझे चुना है।
शुरू मजबूरी में किए थे, अब मजा आ रहा है।
Why teaching as a career?
मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं टीचिंग को एज अ कैरियर लेके आऊँगा, लेकिन हाँ, जब मैं अपने बीटेक के बाद जब जॉब पे गया तो मुझे समझ में आया कि हाँ, मैं इस चीज़ के लिए नहीं बनाऊँ, मैं इस एनवायरनमेंट में काम नहीं कर सकता क्योंकि मुझे कुछ अलग टाइप की चीज़ें पसंद हैं। और जब मैं बीटेक के टाइम पे था तो मैंने अपने साथ के काफ़ी बच्चों को पढ़ाया था और मुझे उसमें काफ़ी मज़ा आता था, तो मुझे समझ में आया कि मैं टीचिंग को बहुत अच्छे से कर सकता हूँ।
I think teaching एक ऐसा प्रोफेशन है जो इंसान को और बेहतर बनाता है, हर दिन अपने आप को कुछ नया सीखने के लिए प्रेरित करता है। That's why I think teaching is the best profession.
Any experience you want to share?
जब भी हम बच्चों को पढ़ाते हैं, हम उनसे कभी मिलते हैं अगर, और जब हम हमें अपने अचीवमेंट्स बताते हैं कि वो आज कितने सक्सेसफुल हैं, वो आज किस पोजीशन पर हैं, और उन सब चीज़ों का श्रेय वो हमें देते हैं, ये हमारे लिए सबसे बड़ी खुशी होती है। उस समय हम एक विनर की तरह महसूस करते हैं।
इसमें जो मेरा बेस्ट एक्सपीरियंस है वो ये है कि जब आपके पढ़ाए हुए बच्चे कहीं निकल जाते हैं तो जो आपको फीलिंग होती है ना अंदर से कि हाँ, मतलब मैंने कुछ किया है, हालांकि आपने सिर्फ गाइड किया होता है स्टूडेंट को, स्टूडेंट की अपनी मेहनत होती है, लेकिन वो जब अपना श्रेय आपको देता है कि नहीं सर, मैंने आपकी वजह से किया हुआ है और मैंने मेरे को काफ़ी अचीवमेंट मिली है इस चीज़ में, तो मेरे को कई जगह से ऐसे मैसेज आए हुए हैं जो कि मुझे बहुत मोटिवेट करते हैं, तो ये मेरे लिए बेस्ट चीज़ है।
टीचर्स के लिए मेरा मैसेज यही रहेगा कि हमेशा अपने स्टूडेंट्स के प्रति डेडिकेटेड रहिए।
I think हर एक टीचर को uh, बच्चों को सिखाने के लिए अपना बेस्ट देना चाहिए क्योंकि उनका फ्यूचर जो है वो टीचर पे ही डिपेंड होता है।
Hello, my name is Shivraj. सबसे पहले तो हैप्पी टीचर्स डे। मैं अपने टीचर्स को thank you बोलना चाहता हूँ जिनकी वजह से मैं आज यहाँ हूँ।
मेरा नाम हरीश चंद्र आर्य है। मैं अपने टीचर्स का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा। Thank you teachers.
मैं अपने सभी पुराने टीचरों या जो भी जिन्हें भी मुझे ऑफलाइन या ऑनलाइन कुछ भी सिखाया, उनसे बहुत बहुत धन्यवाद बोलना चाहता हूँ।
हमारे साथी टीचर्स को मैं कहना चाहूँगा कि बिलीव इन योरसेल्फ, आप अगर चाहें तो आप दुनिया बदलने की ताकत रखते हैं।
शिक्षक साधारण नहीं होता, प्रलय व निर्माण दोनों उसकी गोद में खेलते हैं।
पहले हम ऑफलाइन पढ़ाते थे तो आपकी क्लास में दस बच्चे बीस बच्चे होते थे। फिर अगर आप ऑनलाइन आ जाते हैं तो आपकी क्लास में बच्चों की संख्या बढ़ जाती है।
टीचिंग का फ्यूचर जो है बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है। बहुत सारी चीज़ें नई नई अब आ रही हैं एजुकेशन सिस्टम में, जिस तरीके से आई सी टी, टेक्नोलॉजी और स्किल जो है वो इंक्लूड होता जा रहा है, और जिस तरीके से हमारे एन ई पी के अकॉर्डिंग नए रास्ते खुल चुके हैं और स्कूल एजुकेशन में ही हमारे जो नए करिकुलम के साथ स्किल्स वगैरह सब इनकॉर्पोरेट कर दिए गए हैं, इसमें बहुत ज़्यादा अवसर जो है वो अब बढ़ने वाले हैं। अब टीचर को और कॉम्पिटेंट होने की ज़रूरत है और अगर आप कॉम्पिटेंट हैं तो आपके लिए यहाँ पर ढेरों अपॉर्चुनिटीज़ हैं।
Happy Teachers Day.